फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। हम आप करेंगे आपका जो है जीके सेक्शन सॉल्व करेंगे, एचपी का जो आपका मेडिकल का जो एग्ज़ाम हुआ जीके सेक्शन इसमें देखेंगे। तो इसमें जो आपका जो क्वेश्चन पूछे गए आपके 25 से 26 क्वेश्चन जो थे वो मैंने आपको ऑलरेडी करवाए हैं, जो मेरे साथ कंटिन्यू जुड़े थे उनको सभी को पता होगा। HP TET में जो आपके जितने भी आपके एचपी से क्वेश्चन पूछे गए वो सभी क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी करवाया। देख लेते जल्दी से कौन कौन से इसके जो राइट आंसर आपके होने वाले हैं, आप इसको मिलान भी कर सकते हैं। भारत की स्थलीय सीमा की जो है किसके सामने नहीं लगती है स्थलीय सीमा, तो ये आपका श्रीलंका के साथ है, क्योंकि इसकी क्या है जलीय सीमा लगती है, ना कि स्थलीय सीमा। भारत का उनतीसवां राज्य तेलंगाना कब अस्तित्व हुआ है आप सभी को पता होगा 2014 में, ऑप्शन डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अंडमान द्वीप समूह को निकोबार द्वीप समूह से कौन सा जो है चैनल अलग करता है, तो ये 10 डिग्री चैनल करता है, आप सभी को पता होगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछे गए थे आपके जो मेडिकल टेट में, इतने इजी क्वेश्चन आपके मैंने आज से पहले कभी नहीं देखे। इसके बाद आपके पास सूर्य की किरणों को धरती पर पहुंचने में कितना समय लगता है, तो आठ मिनट सोलह पॉइंट छः सेकेंड, ऑप्शन इसमें सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है आपके पास हड़प्पा की खुदाई में प्राप्त सभ्यता के अवशेष रेडियो कार्बन डेटिंग के अनुसार किस ईस्वी पूर्व से संबंधित है, तो ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा तेईस सौ पचास ईस्वी पूर्व जो आपकी कार्बन डेटिंग के अनुसार सही डेट बैठती है, तो ऑप्शन इसमें ए सही है। कपिल मुनि किस शास्त्र की रचना की, कपिल मुनि ने किसकी की थी, तो ये सांख्य दर्शन से संबंधित थे, ऑप्शन इसमें सी आपका सही हो जाएगा। अगला है आपके पास अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत की प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा किसने दी, तो ये दी थी आपकी वीर सावरकर ने। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश के कौन सा जिला है जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला है, तो ये आपका कांगड़ा है, आप सभी को ऑलरेडी ये पता भी होगा। अगला प्रश्न है चकली किस रियासत का सिक्का है, तो ये क्वेश्चन भी आपको मैंने जब डिस्ट्रिक्ट वाइज में एचपी के आपको करवा रहा था, अगर आपने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाइए, एचपी जी के डिस्ट्रिक्ट वाइज अलग से फोल्डर बना है। साथ ही हज़ार क्वेश्चन की सीरीज में भी मैंने आपको दोनों में ये बताया था कि चकली कहाँ का है प्रसिद्ध सिक्का, तो ये आपका चंबा का है। इसके बाद आपका हिमाचल प्रदेश का विशाल बना, तो ये भी आपको मैंने डिटेल में बताया कि हिमाचल प्रदेश का गठन है, एक अलग से मैंने वीडियो बनाई है एच पी जी के फोल्डर में, वो भी आपको मिल जाएगी अगर आप पढ़ना चाहते हैं। तो हिमाचल प्रदेश का विशाल गठन कब हुआ, तो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, जब आपके पंजाब के पहाड़ी राज्यों को हिमाचल प्रदेश में मिला दिया था। इसकी अध्यक्षता की थी आपकी अबुल फजल में, ये आपको मैंने डिटेल में ऑलरेडी बताया है। पत्थर का खेल ये भी आपको मैंने हज़ार क्वेश्चन वाली सीरीज़ में बताया था, तो ये कहाँ लगता है, तो यह शिमला के नज़दीक आपके हलोग यानी कि धामी के साथ में लगता है ये। तो ये पत्थर का खेल आपका जो है मेला लगता है, तो कहाँ लगता है, ये हलोग में लगता है। कर्क रेखा निम्न में से किस राज्य से होकर गुजरती है, तो ये आपके किस राज्य, तो आपके गुजरात, तो आपका इसमें ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन इतने आसान है कि मुझे एक बार भी कहीं से इसको जो सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ी, तो मैं मुझे लगा कि आपके लिए आंसर की बना देते, क्योंकि ऑलरेडी ये क्वेश्चन मुझे आते थे, तो आपको कहीं ना कहीं ये हेल्प करेंगे।
अगला है आपके पास प्रसिद्ध सोमनाथ राज्य का मंदिर आपका कहाँ है? तो ये आपको सभी को पता होगा, गुजरात में है। इतने इजी क्वेश्चन मैंने आज तक नहीं देखे सच्ची में। अगला क्वेश्चन आपके पास बिलासपुर राज्य के संस्थापक, तो ये आपके वीरचंद थे, ये भी मैंने आपको बताया है, ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल कितने वर्ग किलोमीटर है आपका जो ये सभी को पता होगा, पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। तो ये भी मैंने आपको बताया था कि कब कब जो है कितना कितना क्षेत्र हिमाचल प्रदेश में मिलाया गया, हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ उस समय कितना था और बाद में आपका एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को कितना मिलाया गया, बिलासपुर जब आपका मिलाया गया 1954 में उसके में आपका जो है कितना क्षेत्र एचपी में मिलाया गया, ये सब मैंने आपको डिटेल में बताया। आप प्ले लिस्ट में जाइए, अलग से फोल्डर बने हैं सभी के, आप उनमें जाकर देख सकते हैं। भारत में रेल सेवा का आरंभ कब हुआ? तो यह अठारह सौ तिरपन में हुआ था। किसके समय हुआ था? तो आपके लॉर्ड डलहौजी के समय में पहली जो ट्रेन चली थी बम्बई से ठाणे के मध्य चली थी, चौंतीस किलोमीटर, तो ये लॉर्ड डलहौजी के समय चली थी। तो ये आपका ऑप्शन इसमें बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके पास, ऊना जिले की पहाड़ियों का क्या नाम है? तो ऊना जिले में जितनी भी पहाड़ियाँ हैं, शिवालिक का जो अधिक क्षेत्र है वो कहाँ आता है? तो ये ऊना में आता है। हज़ार क्वेश्चन की सीरीज़ में ये भी मैंने आपको करवाया है। इसके अलावा जो हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी सतलुज नदी है, सभी को पता होगा। अगर आपकी जो है जन घनत्व के हिसाब से, जल घनत्व के हिसाब से कौन सी है सबसे बड़ी, तो आपकी चिनाव है। अगला है आपके पास भारतीय संसद पर उग्रवादी हमला कब हुआ? आपका क्वेश्चन नंबर 139 है, तो ये कब हुआ था? आपका 13 दिसंबर 2001 को। ये भी आपका सी इसमें सही हो जाएगा। इसरो ने चंद्रयान टू कब लॉन्च किया? बहुत ही इजी क्वेश्चन आपसे पूछे गए, ऐसे क्वेश्चन पूछे गए जो कि आपकी जो चर्चा में हर बार रहते हैं। तो आपकी जो ये इसरो ने है चंद्रयान टू को कब लॉन्च किया, तो क्वेश्चन नंबर 140 का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए, 22 जुलाई 2019 को आपका चंद्रयान टू को हरिकोटा से आपके जो है लॉन्च किया गया था। अगला देख लेते हैं। अगला है आपके पास ये है चूड़ चांदनी क्या है? तो चूड़ चांदनी क्या है? ये आपके शिमला के दक्षिण की एक चोटी का नाम है। तो चूड़धार की ही चोटी को चूड़ चांदनी भी कहा जाता है, स्नो ऑफ बंगाल के नाम से भी जाना जाता है। लीरा किस देश की मुद्रा है? ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत है। अब ये गलत क्यों है? क्योंकि जो आपके पास ऑप्शन दिया है, तो लीरा किस देश की संसद का नाम है? तो लीरा है आपकी तुर्की की। तुर्की यानी कि टर्की, टर्की की जो है संसद का नाम है आपकी लीरा। अगर बात की जाए आपकी इटली, इटली की जो संसद का नाम है, इटली की संसद, अच्छा आपकी फर्स्ट से देख लेते हैं। भारत का आपको पता है क्या है आपका भारतीय रुपया, बांग्लादेश का टका है, इटली का क्या है आपका, इटली का आपका यूरो है, और इसके अलावा पाकिस्तान का आपका पाकिस्तानी रुपया है। तो इसमें ऑप्शन आपका कोई भी सही नहीं बैठता है। अगला प्रश्न है, विश्व प्रकृति दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन देखें तो ऑप्शन इसमें कोई भी नहीं है, क्योंकि जो आपका वर्ल्ड जो नेचर डे है वो कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 28 जुलाई को। वर्ल्ड नेचर डे आपका मनाया जाता है 28 जुलाई को। अब पता नहीं क्वेश्चन सेट करने वाले ने क्वेश्चन कैसे पूछा, उसने पूछना था शायद विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है आपका 5 जून को। इसके अलावा जो आपका ऑप्शन इसमें मुझे तो आपका सही कोई भी नहीं लगता है। ये क्वेश्चन आपके दोनों जो है ये आपके कैंसिल होने वाले, क्वेश्चन नंबर 142 और 43 विश्व प्रकृति दिवस मनाया जाता है आपके 28 जुलाई को, तो आप ध्यान रखेंगे। अगर वो ये सोच के उसने क्वेश्चन डाला होगा पर्यावरण दिवस, तो आपका ऑप्शन इसमें डी सही हो जाएगा 5 जून।
वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान की बात की जाए तो वर्तमान में आपके राजीव कुमार आपके इस समय जो है नीति आयोग के चेयरमैन है, डिप्यूटी चेयरमैन है। ऑप्शन डी इसमें राजीव कुमार आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस जिले में जो है एम्स का निर्माण होने जा रहा है? तो किस जिले में होने जा रहा है? बिलासपुर आपका जो है इसमें होने जा रहा है। तो ऑप्शन इसमें बी आपका सी आपका सही हो जाएगा। बिलासपुर में एम्स का निर्माण होने जा रहा है, यानी कि 2018 से इसका निर्माण शुरू भी हो चुका है। ओलंपिक हॉकी का टीम नेतृत्व करने वाले पहला हिमाचली कौन था? तो ये आपका चरणजीत सिंह था, ये आप सभी को पता होगा। ऑप्शन इसमें सी सही हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश में किस जिले में सबसे अधिक औद्योगिक इकाई है, ये भी आप सभी को पता होगा। बहुत ईजी क्वेश्चन आए थे, तो ये आपका सोलन होगा। रावी नदी का जो है सांस्कृतिक नाम या पुराना नाम तो आपका क्या है? इरावती है। तो ये आपका ऑप्शन इसमें ए आपका सही हो जाएगा। तो आपने इसको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपका जो है आगे देख लेते हैं। अगला है आपके पास कमरूनाग झील मंडी के किस जिले की तहसील में स्थित है, ये भी आपको मैंने क्वेश्चन करवाया, तो ये आपके कमरूनाग कहाँ है? चटियोट, चचियोट में आती है। ऑप्शन इसमें सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अंतिम प्रश्न है, कालका शिमला रेल ट्रैक की कितनी सुरंगें हैं? तो ये आपकी 103 सुरंगें हैं। अब शायद ये 101 और 102 रह गई है, तो इसमें ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, 103 सुरंगें आपकी है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही है, बहुत ईजी क्वेश्चन था, I hope आप सभी का ये हो जाना चाहिए। तो आप में से कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो मेरे साथ रेगुलर बने हुए थे, आपको हेल्प मिली तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। बाकी मेरे साथ बने रहने के लिए आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा।